तो मैं जो आज ये केक बना रही हूँ ना, तो मेरा बेटा आया हुआ है घर से, उसके फ्रेंड आए हुए हैं घूमने के लिए मुंबई और मेरे जो दोनों तीनों है ना बंदर बंदरू, वो सब मिलके एक भैया के साथ घूमने जाना है, घूमने जाना है करके हम लोग निकल रहे थे घूमने के लिए, तभी आ गया हमारा केक का ऑर्डर। तो मैंने अपने हस्बैंड जी के साथ सारे बच्चों को, सातों आठों बच्चों को भेज दिया घूमने के लिए और मैं बैठ गई केक बनाने के लिए। मैंने बोला आप जाइए, मैं केक बना के और फिर रेडी करके उनको दे के आती हूँ। मैंने उनको पहले ही बोल दिया था कि मैम ये केक बना तो दूंगी बट फ्रिज में आप अपने सेट करना, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है और मुझे जाना है घूमने। क्योंकि बच्चे जब घर से आते हैं, गाँव से आते हैं, तो फिर ऐसा लगता है ना, नहीं बार घूमने चलो, थोड़ा मज़ा करो, थोड़ा एंजॉय करो, क्योंकि फिर वो मतलब वो पहली बार ही आया मुंबई, तो मैं बोली चलो थोड़ा सा काम को थोड़ा सा थोड़ा सा कम करते हैं और बाकी पहले थोड़ा सा घूमने निकलते हैं। तो फिर मैंने क्या किया, गर्मा गर्म ही मैं काटने लग गई और ये मैंने ना जब मैं रेडी हो रही थी तभी मैंने बेस बना के रख लिया था, ताकि थोड़ा सा टाइम मिल जाए, जब तक मैं रेडी होंगी तब तक हमारा बेस भी रेडी हो जाए। और ये मैं गरम गरम ही कट कर रही हूँ, तो आपको गरम गरम ये देखिए मैं छुपा रही हूँ अपना पेट, क्योंकि तभी थोड़ा बच्चा है ना घर से, तो मैं उन लोगों के साथ बैठ के ज़रा रोटी ज़्यादा खा ले रही हूँ, चावल ज़्यादा खा ले रही हूँ। और बाहर निकलते जो चटर पटर यहाँ मुंबई की सेव पूरी और वड़ा पाव और ये सब खा खा के ना कुछ ज़्यादा ही पेट दिख रहा था, इसलिए मैं छुपा रही थी। और मैं धीरे धीरे ही बिल्कुल आराम आराम से कट करें, क्योंकि अगर गरम गरम बेस को आप कट करेंगे तो पक्का वो टूटने ही वाला है। तो मैंने कट करके और फैला दिया था ताकि वो थोड़ा ठंडा हो जाए, उसके बाद आइसिंग करेंगे, नहीं तो भैया क्रीम की तो एकदम से वाट लग जाएगी। तो ये पूरा मैंने ठंडा कर लिया और ये देखिए थोड़ी सी तैयार होने में बाकी हो, ये मैंने रख लिया नीचे अपना वो क्या बोलते हैं टिश्यू पेपर, और उसके ऊपर अपना रख डाल दिया केक का जो आठ इंच का केक टिन में मैंने इसको बनाया है और बेस रख लिया है मैंने दस इंच का, क्योंकि बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि मैम जो सिक्स इंच का केक टिन में हम लोग बनाते हैं तो उसका बेस कितने इंच का होना चाहिए, तो उसका बेस होता है आठ इंच का, और जो आठ इंच वाले केक टिन में बनाते हैं उसका बेस होता है दस इंच का, ठीक है। तो ये अच्छे से मैंने पहले शुगर सिरप से सोक किया और क्रीम में मैंने डाल दिया है गनाश, और गनाश का रेशियो मैं रखती हूँ हर बारी टू वन का, मतलब दो सौ ग्राम लेती हूँ chocolate कंपाउंड और फिर अपना उसमें हंड्रेड एम एल डालती हूँ व्हिपिंग क्रीम या फिर फ्रेश क्रीम, जो भी अवेलेबल आपके पास हो वो डाल दीजिए। तो ये केक का प्राइस भी मैं बताऊंगी, हर बार मैं भूल जाती, मैं बोलती हूँ क्या बताऊंगी, और लास्ट आते आते भैया इतना जल्दबाजी, इतना घाया घाई हो जाता है ना कि मैं भूल जाती हूँ बताना ही। तो प-, ये मैंने क्या ही बोलूँ, बताऊंगी अभी, रुक जाइए पहले। फिर वापस से मैंने शुगर सिरप लिया, शुगर सिरप में मैंने चीनी, पानी और अपना ग्लूकोज पाउडर जो मैं ऐड करती हूँ ना वो भी मैंने ऐड किया ताकि टेस्ट एकदम बढ़िया है। तो अब मैं मिला के ही रखती हूँ, मतलब चीनी में ना मैंने ऑलरेडी ग्लूकोज डाल के ऐसे पीस के रखते हैं ना एक डब्बे में, वैसे रखी हूँ। जब भी मेरा chocolate cake का ऑर्डर होता है तो मैं बना लेती हूँ, अगर सामने डब्बा दिखा तो वो, नहीं तो फिर चीनी का दिखा तो वो। लेकिन शुगर सिरप जब भी आप बनाइए तो फिर नॉर्मल पानी का यूज़ कर सकते हैं, ऐसे ज़रूरी नहीं उसको उबाल के लेना, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। फिर डाल दिया वापस एक गनाश और फिर से इसको फैलाऊंगी ऐसे।
और मैं मतलब थोड़ा थक गई थी, इसके लिए मैं सोची आज बैठ के नीचे ही बनाऊँगी आराम से भैया, ताकि मतलब फिर बाहर जाके मुझे खड़े खड़े पूरा टाइम घूमना पड़ेगा। और घर से निकलिए, हमारे यहाँ से जो हमारा मेन घूमने वाला जगह है ना, आज मैं उधर जाने वाली हूँ, क्या बोलते हैं ताज होटल की साइड में और गेट ऑफ इंडिया वो साइड में जाऊँगी। तो इसके लिए मैंने क्या किया, पहले से इसको <laughs> मतलब जल्दी जल्दी रेडी किया और अपने कस्टमर को फ़ोन करके मतलब अभी रेडी नहीं किया था, फिर ही मैंने उनको फ़ोन कर दिया था कि मैम आइए और आप आके लेके जाइए केक करके। तो ये अच्छे से मैंने क्लीन कर दिया और क्लीन करने के लिए मैं कुछ नहीं करती हूँ, नॉर्मल जो अपना पैलेट नाइफ़ है वो आपको सामने की तरफ लेके जाना और अपनी साइड में खींचना है और बहुत बढ़िया से क्लीन हो जाती है। साथ में गीला तौलिया रखना है जिससे हर बारी आपको उसको क्लीन करना है। जो आपका पैलेट नाइफ़ है ना, हर बार क्लीन करेंगे ना तो मैं कहती हूँ कि आपका हर बार क्लीन निकलने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहते हैं और जितने स्टूडेंट हमारे पास आते हैं ना, उनका ये प्रॉब्लम होता है कि मैम आप ऐसे साइड में क्लीन करते हो तो आपकी क्रीम नहीं निकलती है और मेरी क्रीम क्यों निकल जाती है। तो मैं उनको हर बार समझाती हूँ कि देखिए अगर बाहर की फिनिशिंग थोड़ी देनी है अच्छी तो थोड़ा एक्स्ट्रा क्रीम आपको लगाना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रही कि आप एकदम भर भर के ढेर सारा क्रीम लगा दीजिए, थोड़े में भी फिनिशिंग होती है ऐसा नहीं है, लेकिन तो थोड़ा आपको प्रैक्टिस हो जाएगा ना उसके बाद, नहीं तो भैया थोड़ी आपको एक्स्ट्रा क्रीम लगानी ही पड़ेगी। अगर सामने से कस्टमर ने बोली है कि नहीं हमें एक्स्ट्रा चाहिए तो आप एक्स्ट्रा लगा के दीजिए, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फिर मैंने अपना लिया वही गनाश जो टू वन का रेशियो वाला। अगर आपको लग रहा है कि गनाश थोड़ा थिक है तो थोड़ा सा व्हिपिंग क्रीम या फिर फ्रेश क्रीम और डाल दीजिए और फिर उसको वापस से गर्म करके मेल्ट कर दीजिए और एकदम बढ़िया से पोरिंग हो जाती है, ऐसे सुंदर एकदम डार्क कलर की। अगर डार्क कंपाउंड से बनाए तो, मिल्क से, मिल्क कंपाउंड से किया तो थोड़ा सा लाइट कलर आएगा और अगर वाइट से किया तो भैया पूरा प्रॉपर वाइट आएगा। तो ये हो गया और मैंने इसको छाना नहीं था तो ऊपर chocolate का एक टुकड़ा रह गया, दिख रहा है ना, तो ये गलती नहीं करनी भैया, आपको छान के यूज़ करनी है। और यहाँ देखिए बेस दिख ही रही है, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लगाया इसके ऊपर। अब इस पर भी वापस जो साइड में गिर गया था ना छोटे वाले का, वो भी मैं निकालती हूँ और वापस से मैं उसको यूज़ करती हूँ। ऐसा नहीं कि वो निकालना है तो उसे फेंकना है या फिर सिर्फ स्पॉन्ज बना के और उसमें गोल गोल करके लड्डू बनाना है या फिर ऐसा कुछ नहीं। अब मैं दोबारा भी उसको यूज़ कर लेती हूँ। अगर क्रीम के साथ भी है तो भी मैं यूज़ करती हूँ, क्योंकि जैसे उसको मेल्ट करेंगे वो तुरंत के तुरंत मेल्ट हो जाएगा। तो ये देखिए हो गया। अब मैंने लिया स्क्रैपर, स्क्रैपर से कर दिया बढ़िया सा स्क्रैप, तो हो गया। और साइड में जितना था ना मैंने अच्छे से उसको क्लीन किया। और फिर अब जाने की इतनी लेट हो रही थी कि फिर मैंने ऊपर जब तक मैंने थोड़ी देर इसको रखा सेट होने के लिए पंद्रह से बीस मिनट, थोड़ा सा मेकअप बाकी था मैंने वो भी अपना किया, फिर दुपट्टा वुपट्टा चेंज करना था वो भी किया। और सब वहाँ बार बार फ़ोन कर रहे थे कि जल्दी आइए जल्दी आइए, मैं बोली आ रही हूँ भाई आ रही हूँ। फिर मैंने ये जो बचा हुआ था दोनों का बेस ना, वो लड्डू वो बनाया उसको गनाश के साथ मिक्स करके, और उस ये बना के दिखाने का सच में कसम से टाइम नहीं था, इतना लेट हो रहा था क्योंकि वो लोग आ चले गए थे जहाँ उनको जाना था और गाड़ी मेरे लिए छोड़ के गए थे कि नहीं आप तुम गाड़ी से आना, और वो लोग ऑटो करके गए थे, तो मुझे फटाफट से पहुँचना था। तो मैंने इतना ही किया। और फिर साइड में उनको गोल्डन ड्रिपर चाहिए था, तो मैंने क्या कि मेरे पास ये गोल्डन ड्रिपर बना हुआ नहीं था तो मैंने बना के रखा था कि उसकी वीडियो भी मैंने अपलोड की थी। और यहाँ देखिए ना, पता नहीं ये क्या हो गया था ये साइड में मेरा, हाँ।
जल्दबाजी में पैलेट नाइफ लग गया था और मैं इसके ऊपर वापस से ड्रिपिंग करके उसको छुपाने की पूरी कोशिश कर रही थी कि वो दिखे नहीं, क्योंकि बहुत ही गंदा लग रहा था। यहाँ पे ये देखिए, दिख रहा है ना सामने नीचे से थोड़ा सा दिख भी रहा था, पर कस्टमर ने कुछ बोला नहीं तो फिर मैंने कुछ इतना वो नहीं किया। मुझे पता है कि वो मेरी वीडियो देखते हैं, पर उनका कुछ ऐसा रिएक्शन नहीं था या फिर कुछ कंप्लेन नहीं आया कि हाँ आपका ऐसा हो गया। फिर मैंने इसके ऊपर लगाया टैग और लगा के फटाफट से पैक किया, बस इतना ही किया मैंने, एक्स्ट्रा कुछ नहीं किया क्योंकि टाइम बिल्कुल भी नहीं था। बीच में उन्होंने फ्लावर लगाए थे, वो मेरे पास टाइम नहीं था कि अभी मैं बनाती या लगाती, आर्टिफिशियल भी लगाती, तो मैंने ऐसे ही रहने दिया। और ये केक मैंने वन के जी में टू टायर रेडी, वन के जी डेढ़ के जी में, सॉरी बोलते बोलते कुछ और, डेढ़ के जी मैंने टू टायर रेडी किया, तो वन के जी में सेवन हंड्रेड में देती हूँ। तो ये मैंने कुछ एक हज़ार पचास के आसपास मैंने ये दिया था उनको, ठीक है। और ये आपको कैसी लगे वीडियो, जल्दबाजी में बनी हुई कि कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और हाँ, हमारी डोनट वाली क्लास स्टार्ट हो गई है, फ्लावर ब्रेड और डोनट की, और ये क्लास नेक्स्ट होने वाली है छः जनवरी को। तो जिन्हें भी ये वाली क्लास ज्वाइन करनी होगी ना, तो nine zero two nine four eight three seven one nine पे कॉल करके व्हाट्सअप करके सीट कंफर्म कर लीजिएगा। मैंने नंबर दिया हुआ है स्क्रीन पे, ठीक है। उसमें बहुत सारे डोनट आपको।